Arth Parkash देखने वाले तमाम भाइयों बहनों को डॉक्टर स्वास्थ्य शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाइयों बहनों, आज हम फिर बात करेंगे बरोदा उपचुनाव की। जैसे आप सबको पता है कि इस चुनाव पर पूरे हिंदुस्तान की निगाह टिकी हुई है और हरियाणा की निगाह, और इस चुनाव के अंदर आज के दिन तक पूरा रण क्षेत्र सज चुका है। सभी पार्टियों के उम्मीदवारों ने अपनी कमर कस ली है। यहाँ तक कि सभी लीडर्स यानी मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने आज दूसरी बार संबोधित कर रहे हैं थोड़ी देर में लोगों को, और रैलियाँ रैलियाँ हो रही हैं और यहाँ तक कि लोगों का रिस्पांस भी मिल रहा है। जैसे हम कहते हैं कि कोई चुनाव होता है तो उसमें उथल पुथल जारी होती है, कुछ लीडर इस पार्टी किसी पार्टी में जा रहे हैं, कोई किसी पार्टी में जा रहे हैं, ये एक स्वाभाविक बात होती है। लेकिन ये लोकतंत्र के अंदर ये देखना पड़ता है कि उनके जाने से वोटिंग परसेंटेज में कितना इम्पैक्ट पड़ा, उनके साथ कितने लोग गए। और उस बीते दिनों ये भी सुनने में आया कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा थे, वो और उनके लड़के दीपेंद्र हुड्डा एमपी राज्यसभा मेंबर हैं, वो इस वक्त उन्होंने भी पूरे क्षेत्र के अंदर यानी पूरी किलेबंदी कर दी है। और दूसरी तीसरी तरफ चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जो परोल पर आए हैं, उन्होंने भी कोई कमर कस पूरी तरह कस ली है और वो कोई भी यहाँ पार्टी कोई भी अपनी कमी कमी पेशी नहीं कर रही, यानी पूरी तरह से रण सुसज्जित हो चुका है। यहाँ तक कि जो सैनिक जो पिछली बार खड़े थे वो भी इस रण क्षेत्र के अंदर कूद चुके हैं। अब हम बात करेंगे कि Arth Parkash Arth Parkash ने जैसे आप सबको पता है कि अपने प्रिंट मीडिया में भी और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हम सब आपको वहाँ की अपडेट करते रहे थोड़े थोड़े दिनों के बाद, और प्रिंट मीडिया में हर रोज आ रहा है। यहाँ तक कि Arth Parkash ने ग्राउंड लेवल रिपोर्ट भी तैयार की और बूथ लेवल पर ये पहली बार हुआ है कि बूथ लेवल पर कितनी वोटें हैं गांव की, वो भी प्रकाशित करके हम सब आपको अपडेट करते रहे। अब हम बात करेंगे जो प्रेजेंट पोजीशन है वहाँ की। प्रेजेंट पोजीशन है, जैसे हम सब जैसे हम सबको अंदेशा है कि ये हम पहले भी कहते आ रहे हैं कि जो बरोदा क्षेत्र है हरियाणा में, वहाँ पर अस्सी हज़ार वोट जाटों की है, यानी जाट बहुल्य क्षेत्र है। और जब ये बात आई और सभी इस इलेक्शन के अंदर यानी ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वोट इन ए, जाट बरादरी की हमें आए, लेकिन इसी को देखते हुए चुनाव आयोग, जैसे पता है कि जब इस तरह का सेंसिटिव चुनाव होता है, उपचुनाव होता है, तो चुनाव आयोग की उस पर तिरछी नज़र होती है और चुनाव आयोग भी इसमें इस वक्त पूरी तैयारी के साथ कूद चुका है, या प्रशासन ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी तैयारियों के लिए। और चुनाव आयोग ने ये दिशा निर्देश जारी किए हैं सभी लीडर्स के लिए कि कोई भी जातिवाद टिप्पणी इस इलेक्शन में नहीं करेगा। जातिवाद धर्म से संबंधित हो या किसी विशेष समुदाय से संबंधित हो, अगर कोई लीडर ये करता है, जातिवाद टिप्पणी करता है, यानी जाति को आगे रखकर वोट मांगता है, तो उसको दो साल की कैद हो सकती है। अगर कोई उम्मीदवार, जैसे कोई उम्मीदवार अगर ऐसे मांगता, जाति को आगे लेकर मांगता, तो उसकी उम्मीदवारी भी रद्द हो सकती है। अब चुनाव आयोग की सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह होती है कि जब उपचुनाव होता है कि सभी के मन में ये होता है कि अप्रिय घटना ना घटे, और उसके चांसेस भी बहुत होते हैं उपचुनाव के अंदर। लेकिन इसके लिए भी चुनाव आयोग ने सख्त दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं डीसी को, सभी को, कि इस तरह की कोई अप्रिय घटना ना हो। अगर जरूरत पड़ी है तो और टुकड़ियाँ भी पुलिस की प्रोवाइड कर सकते हैं।
और इसके अलावा सभी लोगों की ड्यूटियां भी लग चुकी हैं। यानी हम कह सकते हैं कि चुनाव योग पार्टियां इस वक्त बड़ौदा उपचुनाव के रण क्षेत्र में सभी कूद चुके हैं और इलेक्शन में जो होगा फ्यूचर के अंदर है। लेकिन हम ये अर्थ प्रकाश भी ये अपील करता है कि जो संविधान ने हमें एक अधिकार दिया है वोट डालने का, बड़ौदा के लोगों से अपील है कि वो अपने मत का प्रयोग जरूर करें, क्योंकि एक स्वच्छ लोकतंत्र के लिए एक मत का प्रयोग होना बहुत जरूरी होता है। ये हमारी जिम्मेवारी भी होती है कि इस लोकतंत्र के महायज्ञ के अंदर, उपचुनाव के अंदर बड़ौदा के लोग अपने मत का प्रयोग जरूर करें। और आने वाले दिनों के अंदर कौन सी पार्टी जीतेगी ये वोटिंग परसेंटेज पर डिपेंड होगा, क्योंकि जितनी वोटिंग परसेंटेज ज़्यादा होगी उतने ही सभी के दिल धड़केंगे कि लोगों ने क्या फैसला किया है। यानी आज के दिन हम कह सकते हैं कि सभी तैयारियां हो चुकी हैं और जो साइलेंट वोट बैंक है, सारी गेम, सारी गेंद जनता के पाले में जा चुकी है। ये मेरी डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा की बड़ौदा इलेक्शन पर रिपोर्ट थी, जो हम, हम आपको आगे भी देते रहेंगे, विशेषण देते रहेंगे। लेकिन तब तक के लिए आप सब हमारे साथ बने रहिए, अर्थ प्रकाश के साथ बने रहिए। जो आपने हमें अर्थ प्रकाश को प्यार दिया है, सम्मान दिया है, उसके लिए अर्थ प्रकाश आपका हमेशा ऋणी रहेगा। और मुझे इजाज़त दीजिए।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।